तो my dear student, आज की इस वीडियो में बात करेंगे BA 1st year के 1st semester के political science यानी कि rajniti shastra के most important question and answer के बारे में। तो जिन जिन भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज में BA 1st semester की परीक्षा लगी है और भी political science की यानी कि rajniti shastra की, तो उन सभी स्टूडेंट को ये वीडियो कंप्लीट जरूर देखनी चाहिए। उनको इस वीडियो से काफ़ी हेल्प मिलेगी, क्योंकि इस वीडियो में खास बात ये है कि क्वेश्चन भी है और उसका आंसर भी है, ठीक है, और विद पीडीएफ भी आपको मिलने वाला है, ठीक है। कैसे मिलेगा पीडीएफ, कौन-कौन से क्वेश्चन है जो आपको इस पीडीएफ से तैयार करना है, वो आज की इस वीडियो से आपको जानकारी मिलेगी। तो बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। और ये सारे क्वेश्चन पिछले वर्ष में रिपीटेड हैं और इस बार भी आने की संभावना है, तो आप लोग खुद ही समझ सकते हैं कितने महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो बिना देरी के वीडियो को शुरू करेंगे, ठीक है। पहला प्रश्न आज की इस वीडियो का कि उच्च न्यायालय का न्यायाधीश होने की क्या योग्यता है, ठीक है। तो जो भी हमारे नए स्टूडेंट वीडियो मतलब कि चैनल से जुड़ रहे हैं, ये आपका अपना ही चैनल है success2u, और इस पर आपको बीए की सभी जितने भी सब्जेक्ट हैं उन, उन सब्जेक्ट की एग्ज़ाम की तैयारी कराई जाती है। तो आप अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो बिल्कुल सही और सही वीडियो देख रहे हैं और सही चैनल पे आए हैं, ठीक है, क्योंकि आपकी यहाँ पूरी तैयारी कराई जाएगी, विद पीडीएफ भी मिलेगी, ठीक है। हालांकि क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि उच्च न्यायालय यानी कि हाई कोर्ट जिसको बोलते हैं, न्यायाधीश का मतलब जो होता है जज, ठीक है। तो उसकी अगर आप मान लीजिए कि हाई कोर्ट के जज बनना चाह रहे हैं तो आपके पास क्या-क्या योग्यताएं होनी चाहिए, उन क्राइटेरिया को अगर आप फॉलो करेंगे तभी आप जज बन पाएंगे। तो चलिए जान लेते हैं। तो यहाँ पर बताया गया है कि अनुच्छेद 217 में उच्च न्यायालय का न्यायाधीश यानी कि हाई कोर्ट में जज होने के लिए निम्न योग्यताएं निर्धारित की गई हैं संविधान में, जो कि पहला है कि वह भारत का नागरिक होना चाहिए, ठीक है, यानी कि भारत का ही रह-, निवासी होना चाहिए। दूसरा है कि भारत के राज्य क्षेत्र में कम से कम 10 वर्ष तक न्यायिक पद पर रहा हो, मतलब कि 10 वर्ष तक वो एडवोकेट यानी कि वकील रहा हो, ठीक है, अथवा किसी उच्च न्यायालय या एक से अधिक न्यायालयों में लगातार कम से कम 10 वर्षों तक अधिवक्ता वही वकील रहा हो, ठीक है, और उसकी जो आयु है वो 62 वर्ष होनी चाहिए, ठीक है, यानी कि 62 वर्ष से कम हो, मतलब कि 62 वर्ष से कम होनी चाहिए, ठीक है, ऊपर नहीं होनी चाहिए, मतलब कि 62 वर्ष से कम हो, ओके। तो ये कुछ बेसिक, अ, एलिजिबिलिटी यानी योग्यताएं हैं एक न्यायाधीश यानी कि जन बन, जज बनने की। हालांकि ये बेसिक है, बाकी इसके बाद एग्ज़ाम भी होते हैं, ठीक है, उसको भी क्वालिफाई करना पड़ता है, ठीक है, और आप लोगों को मालूम होगा कि इंटरव्यू होते हैं तब होता है, लेकिन ये बेसिक जो चीज़ें ये तो होनी ही चाहिए, ठीक है। तो इस प्रकार उत्तर लिख देंगे, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं, ऐसे ही क्वेश्चन आएगा और ऐसे ही उत्तर लिख देंगे, आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। कोई टेंशन तो है नहीं, कोई समस्या तो है नहीं क्वेश्चन में, बिल्कुल सिंपल शब्दों में बता रहे हैं। अगला क्वेश्चन है कि विधानसभा और विधान परिषद में संबंध बताइए। आपने विधानसभा तो नाम सुना ही होगा, आज जान जाएँगे, अगर नहीं जानते तो विधानसभा के बारे में और विधान परिषद, ये शायद आपने कम नाम सुना होगा लेकिन सुना हो ज़रूर होगा, ठीक है। तो चलिए दोनों के बारे में जान लेते हैं। तो ध्यान से सुनेंगे, उत्तर प्रदेश में विधानमंडल के दोनों सदनों में कोई विशेष गतिरोध नहीं रहा। पांचवी विधानसभा तक कोई ऐसा विधेयक नहीं था जिसे विधानसभा ने पारित कर दिया हो और उसे विधान परिषद ने पारित ना किया हो। मतलब कि विधानसभा भी ने उस चीज़ को पारित किया है, ठीक है, कोई भी चीज़ हो, और उसको विधान परिषद यानी कि दोनों ने पारित किया है, ठीक है। किस चीज़ को ध्यान से सुन लीजिए, विशेष गतिरोध, ठीक है। तो कुल मिला के जो आ, मतलब ये नहीं कि कोई काम हो तो विधानसभा इग्नोर कर रहा और विधान परिषद कर दे रहा, दोनों पारित कर देते हैं, ठीक है। और उसके बाद अगला पॉइंट यहीं पर है कि कुछ गतिरोध 1977 ईस्वी में आया जब विधानसभा में जनता पार्टी की सरकार थी, ठीक है, और विधान परिषद में कांग्रेस का बहुमत था। ध्यान सुनेंगे, विधानसभा में जनता पार्टी की सरकार थी और विधान परिषद में कांग्रेस का बहुमत था। ध्यान से सुनेंगे, उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी में विधानसभा ने यूनिवर्सिटी अमेंडमेंट बिल पारित कर दिया, लेकिन विधान परिषद ने उसे पारित नहीं किया। ध्यान से सुनेंगे, 1979 में विधानसभा ने यूनिवर्सिटी अमेंडमेंट का जो बिल था वो पारित कर दिया, लेकिन वहीं पर विधान परिषद ने उसे पारित नहीं किया, उसने कहा कि हम नहीं करेंगे, ठीक है। उस समय मुलायम सिंह के समय उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में उस समय गतिरोध की स्थिति आ गई, जब विधानसभा द्वारा वित्त विधेयक को पारित होने के बाद दोनों सदन अनिश्चित काल तथा स्थगित कर दिया, मतलब कि रोक दिया, ठीक है। तब सभापति द्वारा जब विरोध जताया गया, यानी कि उस चीज़ का विरोध किया गया, ठीक है, कि ये ऐसा नहीं होना चाहिए, तो मुलायम सिंह विधान परिषद को अनावश्यक समझने लगे, लेकिन गतिरोध वहीं पर समाप्त हो गया। इसके बाद दोनों सदनों में कोई गतिरोध नहीं हुआ। तो इस प्रकार लिखेंगे विधानसभा और विधान परिषद के बारे में। हालांकि विधानसभा से जुड़ा तो क्वेश्चन आ जाता है, लेकिन विधान परिषद से जुड़ा क्वेश्चन बहुत कम आता है, लेकिन इंपॉर्टेंट है, मतलब कि 80% उम्मीद है कि प्रश्न फंस सकता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण साबित होने जा रहा है, ध्यान सुनेंगे। क्वेश्चन है कि राज्यपाल की विवेकाधीन शक्तियां, यानी कि जो राज्य का राज्यपाल होता है उसके पास पावर्स क्या-क्या होती हैं, शक्तियां। तो जानिए, राज्यपालों में, सॉरी राज्यों में, कोई भी राज्य हो तो उसमें राज्यपालों को कुछ स्वविवेकी शक्तियां प्राप्त हैं, यानी कुछ एक्स्ट्रा पावर्स हैं, जिनका उल्लेख संविधान के अनुच्छेद एक सौ तिरसठ में किया गया है। अनुच्छेद एक सौ तिरसठ फर्स्ट में कहा गया है कि जिन बातों के संबंध में राज्यपाल से यह अपेक्षा की जाती है, फिर यह उम्मीद की जाती है कि वह स्वविवेक से अपने कार्यों को करेगा, उन बातों को छोड़कर राज्यपाल को अपने कार्यों में सहायता एवं परामर्श के लिए एक मंत्रिपरिषद होगी और इस प्रकार उसे कुछ स्वविवेकी अधिकार प्राप्त हैं, जिसके आधार पर कुछ यहाँ पर निम्न कार्य दिए गए हैं या फिर किए जा रहे हैं या फिर विधान आ, मतलब कि जो एक राज्यपाल होता है राज्य का, उसके पास जो पावर्स हैं वो सुन लीजिए, ठीक है, पॉइंट वाइज। तो ये कुछ पावर्स हैं। पहला है कि मुख्यमंत्री की नियुक्त करना, मंत्रिपरिषद को भंग करना, विधानसभा का अधिवेशन बुलाना, विधानसभा को भंग करना, राष्ट्रपति को राज्य की ताज़ा स्थिति से अवगत कराना, मुख्यमंत्री के विरुद्ध मुकदमा चलाने की अनुमति देना, विधानसभा अध्यक्ष को संदेश एवं निर्देश भेजना और विधानसभा की कार्यवाही के लिए पर्यवेक्षक नियुक्त करना। तो ये प्रमुख कार्य हैं एक राज्य के या फिर किसी भी राज्य के राज्यपाल के। तो ये आप इतना ही लिख देंगे। जैसे क्वेश्चन आ गया कि भाई राज्यपाल के शक्तियाँ के बारे में लिखिए, फिर शक्तियों के बारे में लिखिए, बताइए। तो वहाँ पर आप पॉइंट वाइज ऐसे मतलब कि पहले लाइन लिखेंगे कि राज्य के राज्यपाल की निम्नवत शक्तियाँ, तो इसी तरह पॉइंट वाइज करके लिख देंगे, पूरे नंबर आपको मिल जाएंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मौलिक अधिकार और नीति निर्देशक तत्व में अंतर बताइए। और एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके लिए। ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि मौलिक अधिकार बताइए, मौलिक कर्तव्य बताइए, नीति निर्देशक तत्व बताइए। ऐसे विभिन्न प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं जो कि मैं आपको बता रहा हूँ। इनके उत्तर जरूर तैयार कर लीजिएगा। मौलिक अधिकार कौन कौन से हैं, मौलिक कर्तव्य कौन कौन से हैं, नीति निर्देशक तत्व कौन कौन से हैं, ठीक है। इन दोनों प्रश्न का उत्तर तैयार कर लीजिएगा। बाकी ये क्वेश्चन अलग से है, मौलिक अधिकार और नीति निर्देशक तत्व में डिफरेंस। तो उत्तर लिखेंगे कि नीति निर्देशक तत्व न्याय योग्य नहीं है। नीति निर्देशक जो तत्व है ये न्याय यानी कि जजमेंट योग्य नहीं है, जबकि मौलिक अधिकार न्याय योग्य है। मूल अधिकार नकारात्मक है, जबकि नीति निर्देशक तत्व सकारात्मक है। अगला जो अंतर है, मूल अधिकार का आधार राजनीतिक समानता है, जबकि नीति निर्देशक तत्व का आधार सामाजिक और धार्मिक समानता है, ठीक है। तो इस तीनों पॉइंट को याद रखेंगे, यही बेसिक लिख देंगे। अगर अतिरिक्त उत्तर में प्रश्न आता है, अगर दीर्घ उत्तर फिर लघु मतलब कि अति लघु उत्तर में, अति लघु उत्तर में आता तो इतना लिख देंगे, या फिर लघु उत्तर दीर्घ उत्तर में आएगा तो इसको थोड़ा बना के और भी डिटेल में लिखना पड़ेगा, ठीक है। महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि भारत के संविधान के मूल ढांचे में सामान्यतः कौन से विषय आते हैं, ठीक है। तो ध्यान से सुनेंगे, संविधान के मूल ढांचे की अवधारणा यानी कि जो कॉन्सेप्ट है उससे सहमत रखने वाले सभी व्यक्ति ऐसा मानते हैं कि संविधान के मूल ढांचे निम्न बातें अवश्य आती हैं, जिनमें से पहला है कि संविधान का लोकतांत्रिक स्वरूप आता है, दूसरा आता है संविधान का पंथ निरपेक्ष स्वरूप, तीसरा आता है नागरिकों के मूल अधिकार व स्वतंत्रताएं, चौथा आता है लोकसभा तथा राज्य विधानसभाओं के वयस्क मत, मताधिकार पर अधिकारी स्वतंत्र चुनाव, और पांचवा है न्यायपालिका की स्वतंत्रता। ये प्रमुख कुछ निम्न आवश्यक बातें हैं जो कि संविधान के मूल ढांचे में आती हैं और इनको ध्यान रखना है। अगर प्रश्न आता तो ऐसे लिख देंगे, पूरे नंबर मिलेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि राज्यसभा और लोकसभा की तुलना में क्या विशेष, मतलब कि क्या विशेष अधिकार प्राप्त है, मतलब कि राज्यसभा को लोकसभा की तुलना में क्या ज़्यादा अधिकार प्राप्त हैं या फिर अधिक अधिकार या फिर बोल सकते हैं आप लोग पावर प्राप्त हैं। तो निम्नवत हैं, यहाँ पर लिखा राज्य को कुछ ऐसे अधिकार प्राप्त है जो लोकसभा को नहीं प्राप्त हैं। तो चलिए जानते हैं। अनुच्छेद दो सौ उनचास में कहा गया है या फिर इसके अनुसार राज्यसभा अपने विशेष बहुमत से राज्य सूची का कोई विषय महत्वपूर्ण घोषित कर सकती है। और दूसरा है कि राष्ट्र उपराष्ट्रपति पर महाभियोग लगाने का अधिकार राज्यसभा को ही है। तीसरा है कि अनुच्छेद 312 के अनुसार राज्यसभा अपने दो तिहाई बहुमत से किसी नई अखिल भारतीय सेवा का सृजन कर सकती है, ठीक है, जो संपूर्ण देश में कार्य करे, ठीक है। तो इस प्रकार आप लिखेंगे कि राज्यसभा को लोकसभा की तुलना में क्या विशेष अधिकार प्राप्त हैं। तो ये प्रमुख अधिकार प्राप्त हैं जो कि आप लोगों के समस्त निम्नवत हैं, ध्यान से इनको तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। एक दो बार और वीडियो देखेंगे ना तो और अच्छा समझ में आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि क्या संसद संविधान की उद्देशिका में संशोधन कर सकती है। तो क्वेश्चन आता है लेकिन बहुत कम आता, तो आप मेरे अकॉर्डिंग इसको इग्नोर कर दीजिए, ठीक है। कभी कदार आया था इसलिए मैंने सोचा कि मतलब कि इंक्लूड कर देते हैं, क्या बता ही जाए, तो आप लोग उत्तर पढ़ लीजिएगा जब हम पीडीएफ इसको देंगे। ये वाला महत्वपूर्ण है, धर्मनिरपेक्ष राज्य किसे कहते हैं, क्या भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है? ये वाला क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट फंसता है हमेशा, इस बार भी हंड्रेड परसेंट उम्मीद फंसेगा फंसेगा, ठीक है। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि जिस राज्य का अपना कोई धर्म ना हो उसके लिए सभी धर्म समान हो, किसी भी धर्म के साथ कोई भेदभाव ना किया जाए, उसे धर्मनिरपेक्ष राज्य कहते हैं। मतलब कि धर्मनिरपेक्ष राज्य वही है जिसका अपना कोई धर्म ना हो, वो सभी धर्म को समान मानता हो, सभी धर्म को समान एक जैसा रिस्पेक्ट देता हो, किसी के साथ कोई भेदभाव ना करता हो कि ये मुस्लिम है, ये हिंदू है, या फिर सिख है, या फिर ईसाई है, तो इसके साथ ये व्यवहार करें, इसके साथ ये व्यवहार करें, मतलब कि कोई भेदभाव ना किया जाए, तो उस ऐसे राज्य को धर्मनिरपेक्ष राज्य कहेंगे, ठीक है। भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है क्योंकि इसमें कहीं पर संविधान का नहीं, संविधान में नहीं लिखा कि इस धर्म के लोगों के साथ ये करिए, इस धर्म के साथ लोगों के साथ ये करिए, ठीक है। संविधान में साफ-साफ लिखा है कि सभी जितने भी धर्म हैं उनको एक नज़रिए से देखा जाएगा, ठीक है, और किसी भी एक धर्म को लेकर कोई भी ना सरकार बनेगी और ना ही एक धर्म का पलड़ा भारी रहेगा, ठीक है। सभी धर्म बराबर एक नज़रिए से देखे जाएंगे गवर्नमेंट के नज़र से। इसीलिए कहा गया कि धर्म मतलब भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, इसमें किसी भी धर्म का मतलब वो नहीं है कि हाँ धर्म के बारे में मतलब कि एक तरीके से बोल सकते हैं कि अपना कोई धर्म है ही नहीं, राज्य बिना धर्म के है, ठीक है। जो भी है समाज में, सोसाइटी में, वो सबके सम, सबके लिए बराबर है, क्योंकि भारत सरकार का कोई धर्म नहीं है। यहाँ सभी धर्मों को समान आदर, रिस्पेक्ट दिया जाता है और धर्म के आधार पर किसी के साथ भेदभाव नहीं किया जाता है। भारत में संविधान लागू होने के समय से, और अगला पॉइंट है कि भारत में संविधान लागू होने से, होने के समय ही धर्मनिरपेक्षता की स्वीकार किया गया, लेकिन 1976 में बयालीसवें संशोधन जब संविधान में हुआ तो उसके द्वारा पंथ निरपेक्ष शब्द को संविधान की उद्देशिका में शामिल करके धर्मनिरपेक्षता की पुष्टि कर दी गई। कोई भी भारतीय नागरिक अब अपनी इच्छानुसार किसी भी धर्म को स्वीकार कर सकता है या किसी धर्म का परित्याग कर सकता है। किसी विशेष धर्म का पालन करने के आधार पर किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। मतलब कि अगर आप मुस्लिम हैं तो बिल्कुल आप हिंदू धर्म में जा सकते हैं, अगर आप मुस्लिम धर्म के हैं तो हिंदू धर्म में आ सकते हैं, सिख में जा सकते हैं, ईसाई में जा सकते हैं। कुल मिला के धर्म के मामले में आप पूरी तरह से स्वतंत्र हैं, आप किसी भी धर्म को स्वीकार कर सकते हैं। जैसे कि आप लोगों को मालूम है कि आजकल भागने वाला सिस्टम ज़्यादा है कि आप लोग देखते हैं कि हिंदू मुस्लिम की लड़की को भाग कर लेकर चला गया, मुस्लिम हिंदू की लड़की को भाग लेकर चला गया, या फिर उल्टा इसका समझ लीजिए, ठीक है। तो क्या होता है कि उसको जब वो पता चलता है कोर्ट मैरिज होती है, तो कोर्ट मैरिज में अगर मान लीजिए धर्म की बात होती है तो पता चले कि मुस्लिम और हिंदू का जो मतलब कि जो एक धर्म का लड़का है, एक धर्म की जो लड़की है, तो उसकी शादी ही ना हो, उसका कोर्ट मैरिज ही ना हो, ठीक है। लेकिन आपने देखा होगा कि अगर किसी भी धर्म की लड़की या किसी दूसरे धर्म का जो लड़का है वो भाग जाते हैं घर से, ठीक है, तो वो कोर्ट मैरिज जब करते तो वहाँ पर उनको समस्याएँ नहीं आती, ठीक है, क्योंकि धर्मनिरपेक्ष राज्य है, ठीक है। इसमें किसी भी धर्म का आ, कोई मतलब सरकार का कोई धर्म ही नहीं ना, कोई राज्य जो है उसका ना कोई अपना धर्म है, इसलिए पूरी तरह स्वतंत्रता है। आप किसी भी धर्म को ज्वाइन करें, उसको बहिष्कार, मतलब बहिष्कार का मतलब आप परित्याग कर सकते हैं, बहिष्कार नहीं बोला जाएगा यहाँ पर, परित्याग कर सकते हैं। और आप चाहें तो हिंदू रीति रिवाज को फॉलो करें, चाहे तो मुस्लिम रीति रिवाज को फॉलो करें, चाहे सिख करें, चाहे ईसाई करें, कोई भी आप लोगों को रोक टोक नहीं, स्वतंत्र है, ये भारत के संविधान में लिखा है। ओके, अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान के एकात्मक लक्षण बताइए। तो भारतीय संविधान के कुछ एकात्मक लक्षण है। पहला, शक्तियों का विभाजन केंद्र के पक्ष में है, पावर जो होती है उसका जो विभाजन वो केंद्र करता है। एकहरी नागरिकता है, संसद द्वारा राज्यों की सीमा में परिवर्तन है, संविधान संकट काल में एकात्मक है, मतलब कि कोई भी समस्या आती है सब लोग एक हो जाते हैं। राज्यसभा को अनुच्छेद दो सौ उनचास के तहत कुछ विशेष अधिकार प्राप्त हैं। राज्यपालों की नियुक्ति जो राष्ट्रपति करता है, यानी कि सिलेक्शन राष्ट्रपति करता है। राज्यों के केंद्र पर निर्भरता होती है, राज्य की केंद्र पर निर्भरता होती है, उनके भरोसे रहते हैं, ठीक है, या फिर उन पर डिपेंडेंट रहते हैं। संवैधानिक संशोधनों में संघ को विशेष अधिकार हैं और अंतर रा, राज्यीय परिषद अंतरराज्यीय परिषद और अगला है संघ शासित प्रदेशों पर संघ का पूर्ण नियंत्रण। तो ये कुछ बेसिक या फिर कह सकते हैं कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट संविधान के एकात्मक लक्षण हैं जिनको आपको ध्यान रखना है। प्रश्न आएगा तो आपको लिखना पड़ेगा इसी तरह। अगला के संविधान की प्रस्तावना में क्या कहा गया है तो ध्यान से सुन लीजिए। संविधान की प्रस्तावना में भारतीय संविधान की एक प्रस्तावना है जिसमें कहा गया है कि भारत एक लोकतंत्र, गणतंत्र, संप्रभु, समाजवादी एवं धर्मनिरपेक्ष राज्य है। समाजवादी एवं धर्मनिरपेक्षता को उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवें संवैधानिक संशोधन के द्वारा जोड़ा गया, अर्थात भारत में जनता द्वारा चुनी गई सरकार होगी। राष्ट्रपति एक निश्चित अवधि के लिए होगा। आंतरिक एवं बाह्य मामलों में भारत स्वतंत्र होगा। सभी के साथ समान व्यवहार एवं धार्मिक स्वतंत्रता होगी। तो इसमें यही सब बताया गया है कि आप किसी भी सरकार को वोट दे सकते हैं, ठीक है, और जो सरकार चुनी जाएगी वो जनता के द्वारा चुनी जाएगी, ठीक है, और आप स्वतंत्र होकर किसी भी पार्टी, जो अलग अलग पार्टी खड़ी होंगी इलेक्शन में, वो आप किसी को भी वोट दे सकते हैं। और साथ साथ में राष्ट्रपति या फिर किसी भी पद, जो भी राष्ट्रपति होता है, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, उसका एक निश्चित अवधि होगा। जैसे कि अपने यहाँ पंचवर्षीय योजना पाँच साल के नियुक्त किया जाता है, चाहे मुख्यमंत्री हो चाहे प्रधानमंत्री हो, ठीक है, चाहे राष्ट्रपति हो। आंतरिक एवं बाह्य मामलों में भारत पूरी तरह स्वतंत्र होगा, सभी के साथ एक जैसा व्यवहार किया जाएगा, और चाहे वो धर्म के मामले में हो या फिर किसी अन्य के मामले हो, आप मतलब सरकार जो है वो कहती है कि सभी के साथ हम समान व्यवहार करेंगे और धर्म की पूरी स्वतंत्रता देंगे, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे इसका उत्तर। उसके बाद अगला प्रश्न है कि भारत के प्रधानमंत्री के शक्तिशाली होने के कारण बताइए। पहला कारण है तो प्रधानमंत्री का व्यक्तित्व है, दूसरा है लोकसभा में उसके दल की स्थिति, तीसरा है दल एवं अपने गठबंधन में उसकी स्थिति, और तीस चौथा है तत्कालीन परिस्थितियाँ। ये हो गए इसके कारण शक्तिशाली होने के। अब प्रधानमंत्री के पावर जान लीजिए, भारतीय प्रधानमंत्री की। तो पहला पावर है कि मंत्रिपरिषद का निर्माण करना, ये पहला पावर है, ठीक है, प्रधानमंत्री का, यानी कि इस समय मोदी जी हैं तो उनका। और दूसरा है मंत्रियों के विभागों का वितरण एवं परिवर्तन, कौन कौन सा डिपार्टमेंट कौन मंत्री संभालेगा, उस चीज़ का वितरण करना, और समय पर अगर कोई समस्या तो उसका परिवर्तन करना। अगला कि मंत्रिपरिषद की बैठक की मुख्य अध्यक्षता मेन होना, राष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद के मध्य संपर्क की कड़ी। अगला है कि अधिवेशन बुलाने, छात्रावासान करने, सॉरी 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 सत्रावासान करने की सिफारिश राष्ट्रपति से करना, लोकसभा भंग करने की सिफारिश करना, वैदेशिक संबंधों का संचालन यानी कि विदेशी संबंधों का संचालन करना, मंत्रिपरिषद की बैठक बुलाना, ये सभी कुछ प्रमुख पावर होते हैं प्रधानमंत्री के पास, ठीक है। तो इस प्रकार आप लिख सकते हैं, सारे के सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। आज की इस वीडियो में बस इतने ही क्वेश्चन आंसर हम आपको बताएंगे, बाकी अन्य आने वाले वीडियो में और भी क्वेश्चन आंसर कवर करेंगे। जब तक के लिए इतने क्वेश्चन और उसके उत्तर तैयार करिए। ये पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो Telegram व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिएगा, आपको मिल जाएगा, या फिर आप हमारी वेबसाइट से जाके प्राप्त कर सकते हैं। वेबसाइट का भी लिंक जल्दी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही मिल जाएगा, ठीक है। बाकी मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।